Aur Bhaio Kaise Ho यार आप? आज अपन बात करेंगे the ultimate style hacks for skinny guys topic के बारे में। आपको exactly the best dressing tricks बताऊंगा जिसको इजीली फॉलो करके आपकी ये इनसिक्योरिटी बहुत हद तक मिनिमाइज हो जाएगी। और वीडियो के एंड में मैं आपको एक सुपर टिप दूंगा जो आपके 100% काम आएगी और आप मेरे को पूरी जिंदगी याद रखोगे। Number first, proper hair style and facial hair. अब आप एक बहुत ज्यादा पतले बंदे हैं जिसका फेस पहले से ही बहुत ज्यादा लंबा है, तो आप ये ध्यान रखें कि आप वो हेयर स्टाइल जो साइड्स में से छोटी हो और बीच में से बहुत ज्यादा बड़ी हो, वो हेयर स्टाइल आप ना अपनाएं, क्योंकि इनको अपनाने के बाद आपका फेस और भी ज्यादा लंबा लगेगा। ये आपके लिए बिल्कुल ज्यादा फेवरेबल नहीं है। तो आप अंडरकट या पॉम्पाडोर जैसी हेयर स्टाइल को इग्नोर ही करें और आप एक यूनिफॉर्म हेयर्स वाली हेयर स्टाइल पे जाएं। और फेशियल हेयर्स में आप फ्रेंच बियर्ड को बिल्कुल भी ना अपनाएं, क्योंकि उससे आपका मुंह बहुत ज्यादा लंबा लगेगा और ये आपके लिए बहुत ज्यादा अनफेवरेबल होगा। Number second, no V necks and no vertical stripes. अब ये जो दोनों ड्रेसिंग स्टाइल्स हैं ये दोनों ही आपको और ज्यादा वर्टिकल या और ज्यादा पतला दिखाएंगे, तो इसलिए आपको ये दोनों तो खास कर इग्नोर करना है। तो आप वी नेक टी शर्ट्स की जगह राउंड नेक टी शर्ट्स या पोलो टी शर्ट्स आराम से पहन सकते हैं और आप वो सारे अपरवेयर आराम से पहन सकते हैं जिसमें कॉलर्स हो, क्योंकि कॉलर्स आपके बॉडी टाइप को बहुत ज्यादा कॉम्प्लीमेंट करते हैं। और आप ये ध्यान रखें कि आप हॉरिजॉन्टल स्ट्राइप्स की टी शर्ट्स या शर्ट्स ही प्रेफर करें, क्योंकि हॉरिजॉन्टल स्ट्राइप्स आपकी बॉडी को एक विजुअल इल्यूजन देगा ताकि लोगों को लगेगा कि आप थोड़े ब्रॉड हैं। ये आपके लिए बहुत एडवांटेजियस रहेगा। Number third, don't wear loose clothes. अब ये स्टाइल मिस्टेक मैंने खुद ने भी करी है और मेरे बहुत सारे स्किनी दोस्त भी अभी कर रहे हैं, ये सोच के कि हम तो पतले हैं, हमारे पे लूज क्लोथ्स ही अच्छे लगते हैं। पर रियलिटी में इसका जस्ट रिवर्स ही सच है, यानी कि आपको वेल फिटेड क्लोथ्स ही पहनने चाहिए, क्योंकि लूज क्लोथ्स आपको और भी ज्यादा पतला बनाते हैं। और इसको और भी ज्यादा मिनिमाइज करने के लिए आप फुल स्लीव की टी शर्ट या शर्ट ही पहने। आप जितना हाफ स्लीव्स को इग्नोर करेंगे आपके लिए उतना ही एडवांटेजियस रहेगा। पर ध्यान रखना, आप अपनी फुल स्लीव्स की टी शर्ट या शर्ट की स्लीव्स थोड़े बहुत ऊपर चढ़ा लें, क्योंकि आपके फोर आर्म्स आपकी बॉडी के one of the most attractive organs में से एक होते हैं और मेरे हिसाब से आपको उनको ढकना बिल्कुल भी नहीं चाहिए। Number third, always use light colours. अब आप बहुत पतले बंदे हैं तो आपको जो डार्क कलर्स हैं वो और ज्यादा पतला बनाते हैं, तो इंस्टेड आपको लाइट कलर्स यूज करने हैं अपने डेली आउटफिट में, जो आपके लिए बहुत ज्यादा एडवांटेजियस रहेंगे। इन लाइट कलर्स में आप light green, light blue, light pink colours का यूज अक्सर कर सकते हैं। पर अगर आप भी मेरी तरह हैं और आपको डार्क कलर के क्लोथ्स बहुत ज्यादा पसंद है तो आप ये सिंपल हैक का यूज करें, जो कि है आपको अंदर तो डार्क कलर की टी शर्ट पहन लेनी है, पर बाहर से आपको लाइट कलर की बॉम्बर जैकेट या शर्ट पहन लेनी है, जिससे आप यूनिफॉर्मली मोटे लगोगे। और ये टेक्निक आपके लिए बहुत ज़्यादा एडवांटेजियस साबित होगी, क्योंकि लेयरिंग ऑफ़ क्लोथ्स आपके बॉडी टाइप के लिए बहुत ज़्यादा सूटेबल है। Number fifth no skinny jeans अब आपके पैर बहुत ज़्यादा पतले हैं तो आप जब स्किनी जीन्स पहनोगे तो वो और भी ज़्यादा पतले लगेंगे। तो आप ये ध्यान रखें कि आप स्किनी जीन्स को तो बिल्कुल ही इग्नोर करें। आप उसकी जगह स्लिम फिट जीन्स ही पहने और सिमिलरली आप बहुत बल्कि जीन्स भी नहीं पहने, क्योंकि बल्कि जीन्स भी आपको बहुत ज़्यादा छोटा दिखाएगी, जो कि डेफिनेटली आपको नहीं चाहिए। अब इसमें आप एक मेजर जीन्स हैक ध्यान रख सकते हैं, जिसमें आप अपने थाइज को बड़ा दिखाने के लिए आप अंदर एक निक्कर पहन ले या शॉर्ट्स पहन ले, उसके ऊपर जीन्स पहन ले, जिसके आपकी थाइज अच्छी खासी बल्कि दिखेंगी और आप बहुत अच्छे लगोगे। और आप जीन्स वेयर में एक और बात ध्यान रखें कि आप अपने एंकल्स को बिल्कुल भी एक्सपोज नहीं करें, क्योंकि जैसे कि आपके एंकल्स बहुत पतले हैं तो इससे आपकी जीन्स बहुत पतली लगेगी और आपके पैर और भी ज़्यादा पतले लगेंगे। अब आगे बढ़ने से पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को दबा दें और इस वीडियो को लाइक दबाएँ ताकि आपके पास best quality videos regular basis पे आते रहें और आपका style का गेम हमेशा टॉप पे रहे। नंबर सिक्स, नो बल्कि एक्सेसरीज, क्योंकि जैसे कि आप बहुत पतले हैं तो आप अपनी बॉडी पे कोई भी बल्कि एक्सेसरी न पहने, जैसे कि कोई बल्कि बेल्ट नहीं पहने, कोई मोटे मोटे फ्रेम्स नहीं लगाएँ और मोटे ब्रेसलेट्स भी न पहने, क्योंकि वो आपके स्ट्रक्चर को और भी ज़्यादा पतला दिखाएँगे। तो आप इसको इंप्रूव करने के लिए इसकी उल्टाई करें, यानी कि सही साइज़ के फ्रेम्स, सही साइज़ की बेल्ट और सही साइज़ के ब्रेसलेट अपने शरीर पे पहने। और आप अपने सिंगल हैंड पे दो एसेसरीज पहनने की भूल तो बिल्कुल नहीं करें, यानी कि आप बड़े मोटे डायल के वॉचेस इग्नोर करें और उसके साथ ब्रेसलेट्स भी इग्नोर करें। आप सिंगल हैंड पे सिंगल एसेसरी पहनेंगे तो आपके लिए बहुत एडवांटेजेस रहेगा। और मेनली आप रैपर्स की तरह हैवी चेन्स तो बिल्कुल ही ना पहने, क्योंकि वो आपके बॉडी स्ट्रक्चर पे मोर देन यूजुअल बड़े लगेंगे, जो आपके लिए बिल्कुल फेवरेबल नहीं है। Number seventh, correct length of shorts. अब आपके शॉर्ट्स बहुत छोटे भी नहीं हो, क्योंकि वो आपकी थाइज जो कि बहुत पतले पतले हैं उनको एक्सपोज करेंगे तो आप बहुत ज़्यादा पतले लगोगे, और बहुत ज़्यादा लंबे भी नहीं हो क्योंकि वो आपको शॉर्टर और थिनर दिखाएँगे। तो इसलिए आपको अपने शॉर्ट्स बिल्कुल सही लेंथ के पहनने हैं, जो कि है आपको अपने शॉर्ट्स बिल्कुल अपने नीज से ऊपर पहनने हैं, जो कि बिल्कुल परफेक्ट लेंथ होती है शॉर्ट्स पहनने की। और यही शॉर्ट्स की लेंथ आपको स्टाइलिश भी दिखाएगी। Number eighth, don't wear too much of contrasting colours. अगर आप अपनी ड्रेस में बहुत ज़्यादा कॉन्ट्रास्टिंग कलर्स पहनोगे, यानी कि ऊपर डार्क नीचे बिल्कुल लाइट, या नीचे डार्क ऊपर बिल्कुल लाइट, तो उससे आपके इंडिविजुअल जो पार्ट है वो हाईलाइट होंगे, जिससे आप और भी ज़्यादा पतले लगोगे। तो आप एक ही कलर के शेड्स में ड्रेस पहने, यानी कि डार्क ब्लू के नीचे लाइट ब्लू या ग्रे और ब्लैक साथ में। और याद रखना इनको लेयरिंग भी करना ताकि ये डार्क कलर्स आप पे ओवर पावर नहीं हो। Number ninth, wear proper shoes. आपके बॉडी टाइप को जो बिल्कुल कॉम्प्लीमेंट नहीं करते शूज, वो है या तो बहुत ज़्यादा पॉइंटेड शूज या बहुत ज़्यादा बॉक्सी या बल्कि शूज, क्योंकि पॉइंटेड शूज आपको और भी ज़्यादा पतला दिखाते हैं और बॉक्सी शूज आपके पतलेपन को हाईलाइट करते हैं और आपको अपने स्ट्रक्चर के कंपैरेटिवली बहुत पतला दिखाते हैं। तो आप ये बिल्कुल इग्नोर करें। इनकी जगह आप सिंपल मीडियम साइज़ के शूज़ ही प्रेफर करें, जो आड़े टेढ़े ना हो। अब अपन बोनस टिप के बारे में बात करते हैं, जो कि मैं हमेशा ध्यान रखता हूँ, क्योंकि मैं भी स्किनी बंदों में से ही आता हूँ। और यकीन मानो मैंने भी बहुत ज़्यादा बॉडी क्रिटिसिज्म झेला है आपकी तरह। पर उस कंडीशन में मैं हमेशा यही ध्यान रखता हूँ कि जो बंदे मेरे को क्रिटिसाइज करते हैं, वो अगर मेरी जगह होते तो वो भी मेरी तरह ही अंडर कॉन्फिडेंट फील करते, या फिर क्या पता मेरे से ज़्यादा करते। क्योंकि यार पतला या मोटा दिखना अपने हाथ की बात तो है नहीं। तो आप ऐसी कंडीशन में यही समझे कि आप इन सब में से कोई डिफरेंट नहीं है। ये जो सो कॉल्ड स्टड बंदे जो आपके स्कूल कॉलेज में आपको दिखते हैं, इनके पास भी अपनी अपनी कोई इनसिक्योरिटीज होती है जो ये दूसरों को दिखाते नहीं है। तो आप इस चीज़ को ज़रूर ध्यान रखें और आप कॉन्स्टेंटली अपने आप को इंप्रूव करते रहें अपने परफेक्ट सेल्फ की तरफ़ और कभी भी अपने को दूसरों से कम नहीं समझें। और लाइफ का ये ही मोटो बनाएँ कि I am the best in the world, क्योंकि अगर आप अपने आप को प्यार नहीं करोगे तो कौन करेगा?